हेलो फ्रेंड्स, Srishti Ki Duniya में आपका स्वागत है। मेरे इस चैनल पे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, तो मेरे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज मैं आपके साथ अपना morning to afternoon routine share करने वाली हूँ। तो देखिए कि मैं मॉर्निंग से आफ्टरनून में क्या-क्या करती हूँ। तो मेरी सुबह की शुरुआत होती है एक गिलास गर्म पानी से। तो गर्म पानी में मैं थोड़ा सा हनी, मतलब एक चम्मच जितना हनी और दो चार बूंद लेमन जूस डाल के पीती हूँ। ये आपके वेट को कंट्रोल करता है, वेट बढ़ने नहीं देता है, साथ ही शरीर के विषैले तत्वों को भी हटाता है। तो मेरी सुबह की शुरुआत एक गिलास गर्म पानी से होती है। उसके बाद मैं बाकी का काम करती हूँ। तो पानी पीने के बाद मेरा दूसरा काम ये होता है कि अपने ड्राइंग रूम में सभी चीज़ों को ठीक करना, जैसे कि सोफ़ा का कवर ठीक करना, अगर कोई भी चीज़ इधर उधर हो तो पहले मैं उसे रखती हूँ। मतलब ये सारी चीज़ें ठीक करने के बाद ही मैं घर में झाड़ू लगाती हूँ। तो यहाँ पे मैं सोफ़ा का कवर ठीक कर रही हूँ। साथ ही मतलब रात में थोड़ा मतलब लैपटॉप पे कुछ काम कर रही हूँ तो चार्जर वगैरह सब ऐसे रात में रह जाता है, तो सबसे पहले मैं उन सारी चीज़ों को जगह पे रख देती हूँ। और अगर आप सारी चीज़ों को अपनी जगह पे रख देना तो आपका घर ऐसे ही व्यवस्थित रहेगा, कुछ भी मतलब उलझा हुआ नहीं रहेगा, इधर उधर नहीं रहेगा, घर खुद ही बहुत ही साफ़ लगेगा आपको। तो मैं यहाँ पे सारी चीज़ों को अपने जगह पे रखने के बाद फिर झाड़ू लगाऊंगी। तो मैंने अपने घर में मेड नहीं रखा हुआ है, सारे काम मैं खुद ही करती हूँ और बड़े ही आराम से हो जाता है, क्योंकि मेड के आने का इंतज़ार करना वो मुझसे <laughs> मतलब बहुत ही मुझे हेडेक लगता है। उससे अच्छा है कि अपने आप ही सारे काम कर लो। तो मैं झाड़ू वगैरह लगा लूँगी, उसके बाद फिर ब्रेकफास्ट बनाऊँगी, बेटी के लिए लंच बनाऊँगी। तो यहाँ पे मेरा ये झाड़ू वाला ये सब सारा काम मेरा मतलब सिक्स थर्टी तक ख़त्म हो जाता है। उसके बाद मैं किचन में जाके बेटी के लिए ब्रेकफास्ट बनाऊंगी, साथ ही लंच बॉक्स के लिए कुछ बनाऊंगी। तो आज मैं बनाने वाली हूँ idli sambhar chutney. तो ये देखिए सारी तैयारियां मैं रात में ही कर ली थी। मतलब इडली का जो बैटर है वो रात में मैंने पीस लिया था शाम को। तो सुबह सुबह एकदम अच्छा सा इसमें खमीर उठ जाता है। और इडली का जो बैटर है ना बिल्कुल इसी तरीके से होना चाहिए, एकदम बढ़िया सा गाढ़ा गाढ़ा, एकदम मतलब बढ़िया सा खमीर इसमें आ जाना चाहिए, तो इडली बहुत ही अच्छी सी बनती है। और ये देखिए मैंने कुछ तैयार और भी कर ली थी रात में, जैसे कि सांभर के लिए मैं दाल भिगो के रख देती हूँ, साथ ही इमली भी फूलने के लिए डाल देती हूँ। मैं जब भी मुझे मतलब इडली या डोसा बनाना होता है ना तो मैं रात को ही अरहर की दाल या राहड़ की दाल भिगो के रख देती हूँ सांभर के लिए, साथ ही इमली भी, क्योंकि सुबह सुबह आप इमली को भिगो के रखेंगे तो तुरंत से फूलेगा नहीं। दाल भी अगर आप तुरंत सुबह में बनाएंगे ना तो काफ़ी सीटियाँ लगानी पड़ेगी। ये सारा कुछ किया रहता है तो जल्दी से बन जाता है सुबह में। तो बस जो इडली स्टैंड है उसे मैंने थोड़ा सा तेल से चिकना कर लिया और इडली वाला घोल डाल के इसे हम चढ़ा देंगे बनने के लिए। तो एक पुराना कुकर मैंने रखा है सिर्फ इडली के लिए, तो उसमें एक गिलास पानी डाल के ये इडली स्टैंड में हमने जो इडली बैटर डाला है इसे हम चढ़ा देंगे। साथ ये देखिए ढक्कन लगा देंगे और सीटी निकाल देंगे। मतलब जो लोग अभी इडली बनाना सीख रहे हैं, ऐसा ना कि मतलब सीटी लगा के चढ़ा दें। तो यहाँ पे मेरी इडली भी चढ़ी हुई है, साथ में सांभर के लिए दाल भी चढ़ा हुआ है और ये चटनी भी बन रही है मेरी। तो चटनी मूंगफली की बन रही है, मेरी बेटी को मूंगफली वाली चटनी अच्छी लगती है, तो बस थोड़ी सी जीरा और मिर्ची के साथ मैं मूंगफली भून के ठंडा करके उसे पीस लूँगी। ये देखिए यहाँ पे इडली भी बन गया है मेरा और ये चटनी मतलब मूंगफली जो है वो भुन गई है, तो बस नमक और थोड़ी सी इमली का पानी डाल के चटनी बना लूँगी। साथ ही यहाँ पे एक पैन में मैंने तेल डाला है तड़के के लिए। हमने डाला है जीरा, मेथी, राई, मिर्ची और कड़ी पत्ता। ये जब भुन जाए तो इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज हल्का सा भुन जाए तो इसमें कुछ और सब्जियाँ डालेंगे। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ गाजर, लौकी, साथ ही थोड़े से यहाँ पे बीन्स है। आप चाहें तो सांभर में जो आपको पसंद हो वो सब्जियाँ डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा नमक डालेंगे यहाँ पे, हमने दाल बनाते समय भी नमक डाला था, इस बात का ध्यान रखेंगे। साथ ही यहाँ पे मैं दो चम्मच सांभर पाउडर डाल रही हूँ, थोड़ी सी मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ, एक चम्मच जितना पानी डालेंगे और मसालों के साथ इन सब्जियों को थोड़ा सा और भून लेंगे। ये देखिए दाल को हमने अच्छे से घोट लिया था, मतलब दाल बनाने के बाद उसे अच्छे से आप घोट लीजिए, उसे मतलब मिक्स कर लीजिए। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे इस, इसमें डाल दी है सब्जियाँ और थोड़ा सा थोड़ा सा क्या मतलब दो तीन चम्मच इमली का पानी डालेंगे, थोड़ी सी कड़ी पत्ता और डाल दी हमने और इसमें दो सीटियाँ और लगा देंगे। तो ये हमारा सुबह का ब्रेकफास्ट idli sambhar और चटनी बनके तैयार है। मतलब नाश्ता वास्ता करने के बाद, ब्रेकफास्ट करने के बाद मैं यहाँ पे बैठी हूँ सब्जी और फल को रखने के लिए। तो जब सब्जियाँ आती हैं तो उन्हें रखने में भी एक घंटा चला जाता है। तो ये सारा काम मैं बालकनी में बैठ के करती हूँ ताकि मिट्टी वगैरह हो, मतलब प्याज का छिलका वगैरह सब बालकनी में ही गिरे। और जो नाशपाती है ना, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की होती है, मतलब बिल्कुल भी एकदम मतलब सॉफ्ट होती है। एक नाशपाती ऐसी होती है जो थोड़ी सी खट्टी होती है और एक एकदम सॉफ्ट सी होती है, बहुत ही मीठी वाली। तो यहाँ पे सारी सब्जियों को मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अब अलग-अलग करके इन्हें फ्रिज में अच्छे से रखना है हमें। तो फ्रिज में पहले से अगर जो सब्जियाँ हो तो उन्हें आप बास्केट से निकाल लें, उन्हें मतलब ऊपर में रखें ताकि उसका यूज जल्दी हो जाए। और इन सब्जियों को पहले अलग-अलग कर ले रही हूँ, उसके बाद इन्हें फ्रिज में रखेंगे। तो ये देखिए एक ही साथ बहुत सारी सब्जियाँ आ गई हैं, तो इन्हें अरेंज कर लेंगे हम। तो आलू प्याज को उसकी टोकरी में हमने रख दिया है और फ्रिज में जो बास्केट है सब्जियों की उसमें हम इन सब्जियों को रख देंगे। तो मेरा जो ये सब्जी वाला बास्केट है थोड़ा सा बड़ा है, तो आराम से सारी सब्जियाँ मतलब इसमें रख जाती हैं। और ये देखिए हमने पालक भी साफ़ कर लिया है, इसे इसका जड़ जो है वो निकाल दिया है। तो इस तरीके से पालक के धनिया, मेथी वगैरह साफ़ करते समय उसके जड़ को हटा के अच्छे से साफ़ कर ले। उसके बाद उसे पॉलीथीन में रखें, उसे धोए नहीं, उसे ऐसे ही पॉलीथीन में रख के उसके बाद फ्रिज में रख दें। तो मतलब एक सप्ताह तक ये ख़राब नहीं होती है, गलती नहीं है और आराम से आप उसे यूज कर सकते हैं। धनिया पत्ती को भी हमने यहाँ पे जिपलॉक वाली बैग में मतलब ये पैक में रख दिया है। और यहाँ पे थोड़ी सी लहसुन को भी हमने पानी में भिगो के रख दिया है। और ये जो पालक का जड़ था ना, उसे मैंने यहाँ पे गमला में मतलब लगा दिया है, ये देखने के लिए कि इसमें वापस से पालक आता है कि नहीं। मैं पहली बार लगा रही हूँ और देखने के लिए कि इसमें पालक के पत्ते निकलते हैं कि नहीं, और रिजल्ट क्या आया था वो अभी आप देख लीजिए। तो इस पालक के जड़ में ये देखिए बहुत ही अच्छे से पालक की पत्तियाँ निकल आई थी, मुझे बहुत ही खुशी हुई थी। और मैंने फिर बाद में उसमें थोड़ी सी मेथी भी डाल दी है। तो इस तरीके से आपके घर में भी जब पालक मेथी वगैरह आए ना, उसमें जड़ रहे पालक की, तो उसे आप गमले में लगा दीजिए, फिर से वापस से पालक हो जाएगा और आपको फिर से पालक खाने को मिलेगा। तो मतलब देखने में भी बहुत सुंदर सा लगता है इस तरह से हरा भरा जब पॉट रहता है तो। तो अगर आपको ये vlog अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। मैं आपसे फिर मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।